हेलो बच्चों, आप सभी बच्चों का देव क्लासेस में स्वागत है। आज हम आपको Class 10th का अनसॉल्व पेपर देने जा रहे हैं, जो कि 2018 का सेट नंबर टू है। अभी हमने आपको सेट नंबर वन दिया था, सेट नंबर टू है जिसका नाम है सेट का आई I S. और आपका जो ये बायो का पार्ट होता है वो खंड गा होता है, यहाँ पे लिखा हुआ है खंड गा। खंड गा आपका बायो वाला पार्ट होता है, क्योंकि फिजिक्स आपका पहला पार्ट होता है यानी खंड का, और खंड खा जो आपका होता है वो केमिस्ट्री होता है, जो कि पहले ही हमने अनसॉल्व पेपर करवा दिया है। तो आप देख करके इसमें चैनल में ढूंढ लें, सारे वीडियो इसमें डले हुए हैं और देख लें। आंसर पेपर ज़रूर हल करें क्योंकि आपके पेपर नज़दीक आ रहे हैं। जो बच्चे नए हों मैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए वीडियो। अगर इसमें आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आती तो कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स के कमेंट्स करें, हम आपको अगले वीडियो में समझाने की कोशिश ज़रूर करेंगे, लेकिन अनसॉल्व पेपर ज़रूर करें। चलिए देखते हैं इसमें पहले चार नंबर के बहुविकल्पी होते हैं क्या क्या है। एक द्विसंकर कर <clears throat> पहला एक द्विसंकर का दर्श प्रारूप क्या होता है, यानी जीनोटाइप फिनोटाइप को बताया था, दर्श रूप और जीन प्रारूप। तो एक द्विसंकर का दर्श प्रारूप होता है, यानी द्विसंकर का जीन प्रारूप क्या होता है, क्या अनुपात होता है। तो इसमें से देखेंगे राइट आंसर क्या होगा, द्विसंकर या स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम। अभी हमने आपको सेट नंबर वन में भी बताया था कि सेट नंबर वन में भी पूछा गया था कि अगर इसका अनुपात पूछता है द्विसंकर नियम का दर्श प्रारूप या अनुपात ही होता है या तो फिर स्वतंत्र अपव्यूहन के नियम का, तो क्या होगा। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका जो ये कह रहा है एक अनुपात दो अनुपात एक, ये भी आपका गलत है क्योंकि एक अनुपात दो अनुपात एक आपका ये प्रभाविता का नियम है, और दो अनुपात एक अनुपात ये भी गलत है, तीन अनुपात एक भी नहीं है। तो नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक राइट आंसर होगा द्विसंकर। अगर यहाँ पे अगर स्वतंत्र अपव्यूहन का भी दर्श प्रारूप पूछता है तो आपका नौ अनुपात तीन अनुपात एक होगा। तो इसलिए द्विसंकर का और स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम एक जैसे होते हैं, इसलिए कंफ्यूज ना हो। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसमें पूछा गया है मनुष्य में पाई जाने वाली मिश्रित ग्रंथि है, यानी मनुष्य में जो ग्रंथि पाई जाती है वो मिश्रित प्रकार की कैसी है। पिट्यूटरी ग्रंथि आपके मस्तिष्क में पाई जाती है, पिट्यूटरी ग्रंथि को ही पीयूष ग्रंथि भी बोलते हैं। दूसरा है थायराइड ग्रंथि, एड्रिनल ग्रंथि या फिर अग्नाशय ग्रंथि। तो यहाँ पे देखेंगे कि कौन सा राइट आंसर है आपका। पिट्यूटरी ग्रंथि मस्तिष्क में पाई जाती है तो ये अकेली ही मिश्रित ग्रंथि नहीं है, तो राइट आंसर ये नहीं होगा। दूसरी थायराइड ग्रंथि आपके गले में पाई जाती है, ये भी नहीं होगा। अग्नाशय ग्रंथि और एड्रिनल ग्रंथि, तो आपका एड्रिनल राइट आंसर होगा यहाँ पे। अग्नाशय ग्रंथि जो होती है वो मिश्रित ग्रंथि होती है क्योंकि यकृत से संबंधित होती है, इसलिए इसको मिश्रित ग्रंथि भी बोला गया है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इसमें चार बहुविकल्पी होते हैं, दो, दो हो गए। तीसरा है यदि एक मनुष्य में प्रतिवर्ती क्रियाएं नहीं हो रही हैं तो उसके तंत्रिका तंत्र का कौन सा भाग क्षतिग्रस्त होगा। यदि मनुष्य में प्रतिवर्ती क्रियाएं मतलब नहीं होती, जैसे कि कोई चीज़ उसको अनुभव नहीं कर पा रहा है। मेरुरज्जु के द्वारा भी हमने बताया भी था पहले सेट में कि प्रतिवर्ती क्रिया का मतलब क्या होता है और प्रतिवर्ती क्रियाएं कैसे होती हैं। तो यदि एक मनुष्य में प्रतिवर्ती क्रिया नहीं होती तो उसके तंत्रिका तंत्र का कौन सा भाग क्षतिग्रस्त होता है? प्रमस्तिष्क, अनुमस्तिष्क, मेडुला ऑब्लांगेटा या मेरुरज्जु। तो अभी हमने बताया भी था इसमें अनुमस्तिष्क की जो ये तीनों क्रियाएं हैं, ये मस्तिष्क के तीनों भाग हैं। अभी हमने ये तीनों भाग भी समझाए थे पहले सेट में, इसलिए सब लाइन से सेट देखें तो आपको ज़रूर सारी चीज़ें समझ में आएंगी। तो यहाँ पे जो ये प्रतिवर्ती क्रिया होती है वो किसके द्वारा होती है? मेरुरज्जु के द्वारा होती है। तो प्रतिवर्ती क्रिया मेरुरज्जु के द्वारा होती है। तो अगर ये क्रिया नहीं क्षतिग्रस्त ही होगी यानी हानि होगी, उस क्रिया का अनुभव आप नहीं कर सकते हैं, तो किसके द्वारा? मेरुरज्जु के द्वारा। यानी तंत्रिका का तंत्रिका तंत्र का कौन सा भाग क्षतिग्रस्त होगा? आपका मेरुरज्जु होगा, क्योंकि मेरुरज्जु के द्वारा ही ये क्रिया संपन्न होती है। तो राइट आंसर होगा ये आपका मेरुरज्जु। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। मटर के एक शुद्ध लंबे कैपिटल टी पौधे का संकरण एक बौने पौधे स्मॉल टी से कराया जाता है तो दूसरी पीढ़ी एफ टू में प्राप्त शुद्ध लंबे व शुद्ध बौने पौधे का क्या अनुपात होगा? मटर के एक शुद्ध लंबे पौधे यानी कैपिटल टी पौधे को संकरण कराने पर बौने पौधे से कराते हैं तो ए एफ वन पीढ़ी में नहीं एफ टू पीढ़ी में प्राप्त शुद्ध लंबे पौधों का अनुपात क्या होगा? तो उनका अनुपात एक अनुपात एक होगा, क्योंकि एक एक ही प्रकार के पौधे प्राप्त होंगे तो उनका अनुपात क्या होगा? एक अनुपात एक। अगला क्वेश्चन है ऑक्सी तथा अनाक्सी श्वसन में अंतर बताएं। तो यहाँ पे पूछा करता है कई बार ऑक्सी तथा अनाक्सी श्वसन, या इसके कह सकते हैं वायुवी या अवायवीय। ऑक्सी को ही वायुवी बोलते हैं और अनाक्सी को अवायवीय बोलते हैं, तो कंफ्यूज ना हो इसमें ऑक्सी श्वसन और अनाक्सी श्वसन में। देखें ऑक्सी श्वसन मतलब जिसमें ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है, ऑक्सी से मतलब ही ऑक्सीजन, इस क्रिया में ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है और अनाक्सी श्वसन में इस क्रिया में ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं होती है। अगला है इस क्रिया में सी ओ टू व जल ही प्राप्त होते हैं, यानी ऑक्सी श्वसन की क्रिया में C O two carbon dioxide व जल ही प्राप्त होते हैं, लेकिन अनाक्सी श्वसन की क्रिया में अंत में ईस्ट से एथिल एल्कोहल व कार्बन डाइऑक्साइड बनता है। क्या बनता है? इथिल एल्कोहल व सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड बनता है। इसमें अधिक मात्रा में ऊर्जा मुक्त होती है और इसमें कम मात्रा में ऊर्जा मुक्त होती है। चलिए अगला क्वेश्चन है इसमें जीन प्रारूप तथा दर्श प्रारूप में अंतर बताइए। इसी को बोलते हैं जीनोटाइप फिनोटाइप। दर्श प्रारूप है मतलब फिनोटाइप और जीन प्रारूप है मतलब जीनोटाइप। जीन से जीनोटाइप और दर्श से फिनोटाइप, ध्यान रखें। तो किसी जीव के बाहर से दिखाई देने वाले जो बाह्य लक्षण होते हैं वो फिनोटाइप या दर्श प्रारूप कहलाते हैं, जिन्हें प्रभावी अप्रभावी लक्षण बोलते हैं। तो जो लक्षण दिखाई देते हैं किसी जीव के बाहर से दिखाई देने वाले लक्षण को जीनोटाइप कहते हैं या दर्श प्रारूप कहते हैं। और किसी जीव की जीनी संरचना, यहाँ जानी नहीं सॉरी जीनी है, जस्ट वन मिनट, थोड़ा प्रिंटिंग मिस्टेक है। ये आपका किसी जीनोटाइप में जीव की जीनी संरचना को जीनोटाइप कहते हैं, अर्थात जीनोटाइप जीव के आनुवंशिक संगठन को प्रदर्शित करता है। अगला क्वेश्चन है, किसी हार्मोन्स की कमी से मधुमेह रोग हो जाता है तथा यह किस ग्रंथि से स्रावित होता है? किस हार्मोन्स की कमी से मधुमेह रोग हो जाता है और यह किस ग्रंथि से स्रावित होता है, देखना है। इंसुलिन हार्मोन्स की कमी से मधुमेह रोग होता है। कौन से हार्मोन्स? इंसुलिन की कमी हो गई तो जिसके कारण मधुमेह रोग हो जाता है और यह अग्नाशय में स्रावित होता है। किसमें? अग्नाशय में स्रावित होता है। अगला क्वेश्चन है, पौधे तथा जंतुओं में लैंगिक तथा अलैंगिक जनन प्रक्रिया में चार अंतर बताइए। देखेंगे लैंगिक और अलैंगिक, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में अंतर पूछा गया है। सेक्सुअल और एसेक्सुअल, लैंगिक मतलब अलैंगिक। लैंगिक जनन देखेंगे, संतान की उत्पत्ति के लिए प्रायः दो जनकों का होना आवश्यक है। मतलब लैंगिक जनन की क्रिया जब संपन्न होती है प्रायः जब दो जनक होने आवश्यक है और अलैंगिक जनन के द्वारा सिर्फ एक ही जनक द्वारा संतान उत्पन्न होती है। दूसरा है अर्ध अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा युग्मक बनते हैं और निषेचन के पश्चात समसूत्री विभाजन होता है। इसमें समसूत्री कोशिका विभाजन होता है और इसमें अर्धसूत्री विभाजन। अगला देखेंगे, इसमें लैंगिक जनन में फर्टिलाइजेशन होता है यानी निषेचन की क्रिया होती है और अलैंगिक जनन में नहीं होता है। संतान दोनों जनकों से भिन्न होती है, मतलब लैंगिक जनन है तो ये माता पिता यानी दोनों जनकों से अलग भी हो सकती है, लेकिन अलैंगिक जनन में संतान पूर्णतया जनक के समान ही होती है। अगला इसमें पर परागण को परिभाषित कीजिए, इसके महत्व का वर्णन कीजिए। पर परागण क्या है, पर परागण को परिभाषित करना है, इसके डेफिनेशन लिखना है और इसके महत्व का वर्णन करना है। पर परागण क्या है? एक पुष्प के परागकण, एक पुष्प के परागकण जब उसी जाति के पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचते हैं तो इस क्रिया को परागकण कहते हैं। यानी एक पुष्प के परागकण उसी जाति के पुष्प के वर्तिकाग्र पर पहुंचते हैं। किस पर पहुंचते हैं? वर्तिकाग्र पर पहुंचते हैं तो इस क्रिया को परागण कहते हैं। यह दो प्रकार का होता है, स्वपरागण और परपरागण। तो यहाँ पे देखेंगे परपरागण के महत्व, इससे उन्नतशील प्रजातियां विकसित होती हैं, यह जैव विकास का आधार है। क्या है? इसमें उन्नतशील प्रजातियां विकसित होती हैं, यह जैव विकास का आधार है। दूसरा नंबर इसका होगा, विभिन्नताओं के कारण उच्च गुण वाले स्वस्थ बीज वाल प्राप्त होते हैं जो संकर ओज को प्रदर्शित करते हैं। तीसरा है, परागण द्वारा उत्पन्न जनन क्षमता पौधे विकसित होते हैं। अगला है, गैसीय अवस्था में पाए जाने वाले हार्मोन्स का नाम बताइए तथा इसके तीन प्रमुख कार्यों का वर्णन कीजिए। यानी इथाइलिन एक पादप हार्मोन्स है जो क्या, कौन सा हार्मोन्स होता है? गैसीय अवस्था में पाया जाता है। इथाइलिन एक पादप हार्मोन्स है जिसका कार्य होता है तने के लिए वृद्धिरोधक तथा यह हार्मोन्स केवल गैसीय अवस्था में होता है। यह पादपों को उपापचय का एक प्राकृतिक पदार्थ है, यानी इसका कार्य क्या होता है? ये कलियों की वृद्धि और बीजों को अंकुरण को रोकता है और पकाने का भी कार्य करता है। ये एफसीसी अम्ल होता है जो आपका इसी में पाया जाता है। एफसीसी अम्ल के घोल को पत्तियों पर छिड़कने से उनका शीघ्र ही विलगन हो जाता है, यानी शीघ्र ही अलग हो जाती है। यह रंध्रों को बंद करता है जिसके कारण वाष्पोत्सर्जन कम होता है। ये स्टोमेटा रंध्र मतलब स्टोमेटा भी पूछा जाता है। स्टोमेटा को बंद करना जो खुलने की क्रिया होती है, तो स्टोमेटा जो बंद होते हैं जिसके कारण वाष्पोत्सर्जन कम होता है, ये उनका कार्य भी करता है। अगला क्वेश्चन है, थायराइड ग्रंथि से स्रावित हार्मोन्स का नाम बताएं, इसके प्रमुख कार्यों का वर्णन कीजिए। ये भी आपका लेसन कोविड नाइन्टीन के कारण कटा हुआ है, लेकिन फिर भी देख लेंगे। थायराइड ग्रंथि से स्रावित हार्मोन्स होता है थायरॉक्सिन हार्मोन्स। थायराइड में थायरॉक्सिन हार्मोन्स ही पाया जाता है और इसका कार्य क्या होता है? शरीर में होने वाली समस्त उपापचयी क्रियाओं पर, शरीर में समस्त उपापचयी क्रियाओं पर नियंत्रण एवं वृद्धि इसके प्रमुख कार्य आधारी उपापचय दर का नियं-, दर को नियंत्रित करता है। और प्रोटीन संश्लेषण ग्लूकोज के उपयोग में हृदय स्पंदन दर को बढ़ाता है। इसकी कमी से हृदय की गति भी धीमी हो जाती है। अगर थायरॉक्स, थायराइड ग्रंथि की कमी हो जाती है, थायराइड, थायराइड की कमी हो जाती है, जिससे कि इसके हृदय की धड़कनें भी आपकी कम हो जाती हैं, गति भी धीमी हो जाती है। देखते हैं मेंडल के नियम को एक उदाहरण, मेंडल के नियमों को एक एक उदाहरण देकर के समझाइए। मेंडल के आनुवंशिक के कितने नियम हैं? तीन नियम हैं। ये भी 2020 में आपका पूछा गया था, लेकिन फिर से आपका आया है तो समझाई दे रहे हैं, लेकिन आपके 2020 में भी ये तीनों नियम पूछे गए हैं। पहला नियम है एक लक्षण तथा प्रभाविता का नियम। इस नियम के अनुसार परस्पर विपरीत लक्षणों वाले पादपों में संकरण करने पर पीढ़ी संतति में प्रदर्शित लक्षण प्रभावी लक्षण होते हैं। पर जो लक्षण प्रदर्शित होते हैं वो क्या होते हैं? प्रभावी लक्षण होते हैं, और जो लक्षण प्रदर्शित नहीं होते हैं वो आपके अप्रभावी होते हैं। जैसे कि जब शुद्ध लंबे व शुद्ध बौने पौधों के बीच संकरण कराया जाता है तो प्रथम पीढ़ी यानी एफ वन पीढ़ी में प्राप्त सभी पौधे लंबे होंगे, क्योंकि लंबेपन का गुण जो होता है प्रभावी होता है, क्योंकि वो लंबापन दिखाई देता है, इसलिए उसको क्या कहेंगे? प्रभावी। और बौनापन का गुण अप्रभावी होता है क्योंकि वो दिखाई नहीं देता है। देखेंगे जैसे कि यह है ल-, शुद्ध लंबा पौधा और शुद्ध बौना पौधा, ये कैपिटल टी स्मॉल टी, जब इनको जस्ट वन मिनट, ये जब इनको क्रॉस कराएंगे तो इस टी से इस टी से कराएंगे तो एक कैपिटल और एक इस, एक स्मॉल प्रकार की टी प्राप्त होगी, जो कि ये सभी लंबे पौधे होंगे। एफ वन पीढ़ी में कैसे पौधे प्राप्त होते हैं? सभी लंबे पौधे प्राप्त होते हैं।
दूसरा नियम है पृथक्करण या युग्मक की शुद्धता का नियम। इसी को बोलते हैं पृथक्करण या युग्मक की शुद्धता का नियम। इस नियम के अनुसार, इस नियम के अनुसार जब एफ वन पीढ़ी, इस नियम के अनुसार जब एफ वन पीढ़ी के विषम युग्मजी यानी अलग प्रकार के पौधे में स्वपरागण कराया जाता है तो दूसरी पीढ़ी यानी एफ टू पीढ़ी के संतानों में परस्पर विपरीत लक्षणों का एक निश्चित अनुपात में पृथक्करण का नियम कहते हैं। इस नियम के अनुसार यानी जब एफ वन पीढ़ी में जब एफ वन पीढ़ी में विपर्यासी भी इसे बोल सकते हैं या विपरीत या विषम युग्मजी पौधों में स्वपरागण कराया जाता है तो जो दूसरी पीढ़ी प्राप्त होती है उसके संतानों में परस्पर विपरीत लक्षणों का एक निश्चित अनुपात में निश्चित अनुपात होता है, जिसे पृथक्करण का नियम कहते हैं। जैसे कि जब शुद्ध लंबे तथा शुद्ध बौने पादपों के मध्य संकरण कराया जाता है तो प्रथम पीढ़ी में प्रथम पीढ़ी में प्रथम पीढ़ी एफ वन में और द्वितीय पीढ़ी के सभी संकर लंबे पौधे प्राप्त होते हैं। एफ वन पीढ़ी के पादपों में स्वपरागण कराने पर द्वितीय तथा एफ टू पीढ़ी में लंबे तथा बौने पौधे तीन अनुपात एक के अनुपात में फिनोटाइप का अनुपात होगा, लेकिन जो जीन प्रारूप होगा, जो दर्श प्रारूप होगा, सॉरी दर्श प्रारूप होगा, जो फिर मतलब दिखाई देने वाले लक्षण होगा, वो एक अनुपात दो अनुपात एक होगा, जो जीनोटाइप का अनुपात प्राप्त होता है। देखेंगे ये आपका रहा जब एक कैप ये है एफ टू पीढ़ी से प्राप्त होता है, एफ वन पीढ़ी वहाँ पे होता है जो कि प्रभाविता के नियम होता है, और जो एफ टू पीढ़ी होता है वो आपका इसमें सॉरी पृथक्करण के नियम में आ जाता है, जो वहाँ पे ये शुद्ध लंबे पौधे प्राप्त हुए थे। इसी को जब संकरण कराया जाता है, जैसे कि आपने यहाँ पे कैपिटल टी और एक स्मॉल टी दो जगह से दो बार ले लिया, जब इस टी को इस टी से संकरण कराएँगे तो एक ये कैपिटल टी प्राप्त होते हैं, जब इसी टी को इस टी से कराएँगे तो एक कैपिटल टी और एक स्मॉल टी प्राप्त होगा, फिर इस टी से इस टी से कराएँगे तो एक कैपिटल टी एक स्मॉल टी, फिर इससे इसे कराएँगे तो इस प्रकार से आपका दोनों स्मॉल टी प्राप्त होगा। इस प्रकार से आपका होता है ये तीन अनुपाते सॉरी एक अनुपाते दो अनुपाते एक का, क्योंकि ये आपके एक एक पौधे हैं कैपिटल टी और स्मॉल टी एक, और जो ये आपका जो बीच के हैं तो ये दो पौधे हैं, इसलिए इनका अनुपात होगा एक अनुपाते दो अनुपाते एक। आगे देखेंगे इसमें तीसरा नियम है स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम। स्वतंत्र अपव्यूहन तीसरा नियम ये द्विसंकरण का नियम से संबंधित होता है। जब दो लक्षणों के लिए दो जोड़ी विपरीत प्रवाही लक्षणों वाले पौधों के बीच संकरण कराया जाता है तो इन लक्षणों को पृथक्करण तथा पृथक्करण तथा जयन स्वतंत्र से होता है, अर्थात एक लक्षण वंशागति दूसरे लक्षण को प्रभावित नहीं करते हैं। जैसे कि जब पीले गोल तथा हरे झुरी हरे झुर्रीदार बीज वाले शुद्ध जनक पौधों में संकरण कराया जाता है तो प्रथम पीढ़ी जो प्राप्त होती है एफ वन में सभी आपके संकर पौधे गोल तथा पीले बीज वाले होंगे। और यही सिद्ध होता है कि बीजों का पीला रंग जो होता है और गोल आकार प्रभावी होता है और जो हरा रंग है, झुर्रीदार आकार है, वो अप्रभावी है। यानी एफ वन पीढ़ी को स्वपरागण कराने पर एफ टू पीढ़ी में चार प्रकार के बीज वाले पौधे होते हैं जिनका अनुपात होता है नौ अनुपाते तीन अनुपाते तीन अनुपाते एक का अनुपात प्राप्त होता है। ये भी हमने आपको बताया भी पहले सेट में भी मिला था ये आपका क्वेश्चन। जैसे कि पीले गोल नौ पौधे नौ होते हैं, हरे गोल तीन होते हैं और पीले झुर्रीदार तीन होते हैं, हरा झुर्रीदार एक होता है। तो नौ अनुपाते तीन अनुपाते तीन अनुपाते एक का ये आपका अनुपात रहा। ये आपका दूसरा सेट भी कंप्लीट हो गया है। यहीं पर लास्ट क्वेश्चन था ये। चलिए, और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे शेयर करें, सभी बच्चों को शेयर करिए, ओके, ताकि सभी बच्चे तक ये वीडियो पहुंच सके। और जो नए बच्चे हों वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।